सभी मित्रों को Kumar Rajesh का नमस्कार। मित्रों, सिंहासन बत्तीसी के 21वें भाग में आप सभी का स्वागत है। पिछली कहानियों से आप सभी को यह तो पता चल ही चुका है कि राजा भोज को विचित्र परिस्थितियों में राजा विक्रमादित्य का सिंहासन प्राप्त होता है और वह इस चमत्कारी सिंहासन पर बैठने का प्रयास करते हैं, मगर सिंहासन पर लगी हुई बत्तीस पुतलियाँ उनका उपहास उड़ाती हैं और कहती हैं कि इस सिंहासन पर वही बैठ सकता है जो राजा विक्रमादित्य के समान ही प्रतापी हो और उनके ही समकक्ष हो। इसके बाद वे बत्तीस पुतलियाँ एक एक करके राजा भोज को राजा विक्रमादित्य के गुणों से संबंधित कथाएँ सुनाती हैं। पिछले बीस भागों में आपने बीस पुतलियों द्वारा सुनाई गई कथाएँ सुनी। बीसवीं पुतली जब कहानी सुना देती है, उसके बाद राजा भोज फिर से सिंहासन पर बैठने का प्रयत्न करते हैं, मगर इक्कीसवीं पुतली उन्हें ऐसा करने से रोक देती है और सुनाती है राजा विक्रमादित्य से संबंधित एक और कहानी। इक्कीसवीं पुतली चन्द्रज्योति राजा भोज को राजा विक्रमादित्य से संबंधित जो कथा सुनाती है, वह इस प्रकार है। एक बार विक्रमादित्य एक यज्ञ करने की तैयारी कर रहे थे। वे उस यज्ञ में चंद्रदेव को आमंत्रित करना चाहते थे। चंद्रदेव को आमंत्रण देने कौन जाए, इस पर विचार करने लगे। काफ़ी सोच विचार के बाद उन्हें लगा कि महामंत्री ही इस कार्य के लिए सर्वोत्तम रहेंगे। उन्होंने महामंत्री को बुलाकर उनसे विचार विमर्श करना शुरू किया। तभी महामंत्री के घर का एक नौकर वहाँ आकर खड़ा हो गया। महामंत्री ने उसे देखा तो समझ गए कि अवश्य कोई बहुत ही गंभीर बात है, अन्यथा वह नौकर इस तरह उनके पास नहीं आता। उन्होंने राजा से क्षमा मांगी और नौकर से अलग जाकर कुछ पूछा। जब नौकर ने कुछ बताया तो उनका चेहरा उतर गया और वे राजा से विदा लेकर वहाँ से तुरंत चले गए। महामंत्री के अचानक दुखी और चिंतित होकर चले जाने पर राजा को लगा कि अवश्य ही महामंत्री को कोई कष्ट है। उन्होंने नौकर से उनके इस तरह जाने का कारण पूछा तो नौकर थोड़ा हिचकिचाया। जब राजा ने आदेश दिया तो वह हाथ जोड़कर बोला कि महामंत्री जी ने मुझे आपसे सच्चाई नहीं बताने के लिए कहा था। उन्होंने कहा था, सच्चाई जानने के बाद राजा का ध्यान बढ़ जाएगा और जो यज्ञ होने वाला है उसमें व्यवधान होगा। राजा विक्रम ने कहा कि महामंत्री उनके बड़े ही स्वामी भक्त सेवक हैं और उनका भी कर्तव्य है कि उनके कष्ट का हर संभव निवारण करें। तब नौकर ने बताया कि महामंत्री जी की एकमात्र पुत्री बहुत लंबे समय से बीमार है। उन्होंने उसकी बीमारी एक से बढ़कर एक वैद्य को दिखाई, पर कोई भी चिकित्सा कारगर नहीं साबित हुई।
दुनिया की हर औषधि उसे दी गई, पर उसकी हालत बिगड़ती ही चली गई। अब उसकी हालत इतनी खराब हो चुकी है कि वह हिलडुल भी नहीं सकती और मरणासन्न हो गई है। विक्रमादित्य ने जब यह सुना तो व्याकुल हो गए। उन्होंने राजवैद्य को बुलवाया और जानना चाहा कि उसने महामंत्री की पुत्री की चिकित्सा की है या नहीं। राजवैद्य ने कहा कि उसकी चिकित्सा केवल ख्वांग बूटी से की जा सकती है। दुनिया की अन्य कोई औषधि कारगर नहीं हो सकती। ख्वांग बूटी एक बहुत ही दुर्लभ औषधि है, जिसे ढूंढकर लाने में कई महीने लग जाएँगे। राजा विक्रमादित्य ने यह सुनकर कहा, आपको उस स्थान का पता है जहाँ यह बूटी मिलती है? राजवैद्य ने बताया कि वह बूटी नील रत्नगिरी की घाटियों में पाई जाती है, लेकिन उस तक पहुँचना बहुत ही कठिन है। रास्ते में भयंकर सर्प, बिच्छू तथा हिंसक जानवर भरे पड़े हैं। राजा ने यह सुनकर उससे उस बूटी की पहचान बताने के लिए कहा। राजवैद्य ने बताया कि वह पौधा आधा नीला, आधा पीला फूल लिए होता है तथा उसकी पत्तियाँ लाजवंती की पत्तों की तरह स्पर्श मात्र से सकुचा जाती हैं। विक्रम यज्ञ की बात भूलकर ख्वांग बूटी की खोज में जाने का निर्णय कर बैठे। उन्होंने तुरंत काली के दिए गए दोनों वेतालों का स्मरण किया। वैताल उन्हें आनंद फानन में नील रत्नगिरी की ओर ले चले। पहाड़ी पर उन्हें उतारकर वैताल अदृश्य हो गए। राजा घाटियों की ओर बढ़ने लगे। घाटियों में एकदम अंधेरा था। चारों ओर घने जंगल थे। राजा बढ़ते ही रहे। एकाएक उनके कानों में सिंह की दहाड़ पड़ी। वे संभल पाते, इसके पहले ही सिंह ने उन पर आक्रमण कर दिया। राजा ने बिजली जैसी फुर्ती दिखाकर खुद को तो बचा लिया, मगर सिंह उनकी एक बाह को घायल करने में कामयाब रहा। सिंह दोबारा जब उन पर झपटा तो उन्होंने भरपूर प्रहार से उसके प्राण ले लिए। उसे मारकर जब वे आगे बढ़े तो रास्ते पर सैकड़ों विषधर दिखाई दिए। विक्रम तनिक भी नहीं घबराए और उन्होंने पत्थरों की वर्षा करके सांपों को रास्ते से हटा दिया। इसके बाद वे आगे की ओर बढ़ चले। रास्ते में एक जगह इन्हें लगा कि वे हवा में तैर रहे हैं। ध्यान से देखने पर उन्हें एक दैत्याकार अजगर दिखा। वे समझ गए कि अजगर उन्हें अपना ग्रास बना रहा है। ज्यों ही वे अजगर के पेट में पहुँचे कि उन्होंने अपनी तलवार से अजगर का पेट चीर दिया और बाहर आ गए। तब तक गर्मी और थकान से उनका बुरा हाल हो गया। अंधेरा भी घिर आया था। उन्होंने एक वृक्ष पर चढ़कर आराम किया। ज्यों ही सुबह हुई, वे ख्वांग बूटी की खोज में इधर उधर घूमने लगे। उसकी खोज में इधर उधर भटकते न जाने कब शाम हो गई और अंधेरा छा गया। अधीर होकर उन्होंने कहा, काश चंद्रदेव मदद कर देते।
इतना कहना ही था कि मानो चमत्कार हो गया। घाटियों में दूध जैसी चांदनी फैल गई। अंधकार न जाने कहाँ गायब हो गया। सारी चीज़ें ऐसी साफ़ दिखाई देने लगी, मानो दिन का उजाला हो। थोड़ी दूर बढ़ने पर ही उन्हें ऐसे पौधे की झाड़ी नज़र आई, जिस पर आधे नीले आधे पीले फूल लगे थे। उन्होंने पत्तियाँ छुई तो लाजवंती की तरह सकुचा गईं। अब उन्हें कोई संशय नहीं रहा। उन्होंने ख्वांग बूटी का बड़ा सा हिस्सा काट लिया। वे बूटी लेकर चलने ही वाले थे कि दिन जैसा उजाला हुआ और चंद्रदेव सशरीर उनके सम्मुख आ खड़े हुए। विक्रम ने बड़ी श्रद्धा से उनको प्रणाम किया। चंद्रदेव ने उन्हें अमृत देते हुए कहा कि अब सिर्फ़ अमृत ही महामंत्री की पुत्री को बचा सकता है। उनकी परोपकार की भावना से प्रभावित होकर वे खुद अमृत लेकर उपस्थित हुए हैं। उन्होंने जाते जाते विक्रम को समझाया कि उनके सशरीर यज्ञ में उपस्थित होने से विश्व के अन्य भागों में अंधकार फैल जाएगा, इसलिए वे उनसे अपने यज्ञ में उपस्थित होने की प्रार्थना ना करें। उन्होंने विक्रम को यज्ञ अच्छी तरह संपन्न कराने का आशीर्वाद दिया और अंतर्ध्यान हो गए। विक्रम ख्वांग बूटी और अमृत लेकर उज्जैन आए। उन्होंने अमृत की बूंदें टपकाकर महामंत्री की बेटी को जीवित किया तथा ख्वांग बूटी जनहित के लिए रख ली। चारों ओर उनकी जय जयकार होने लगी। इक्कीसवीं पुतली चन्द्रज्योति ने जब यह कथा राजा भोज को सुनाई तो राजा भोज आश्चर्यचकित रह गए और उन्हें बहुत प्रसन्नता भी हुई। इसके पश्चात उन्होंने फिर से सिंहासन पर बैठने का प्रयास किया, मगर बाईसवीं पुतली उन्हें एक अन्य कथा सुनाने लगी। वह कथा क्या थी, वह जानने के लिए आपको देखना होगा हमारा अगला वीडियो। तो मित्रों, इक्कीसवीं पुतली चंद्र ज्योति द्वारा सुनाई गई कहानी विक्रमादित्य और दुर्लभ ख्वांग बूटी आपको अवश्य पसंद आई होगी। SINHASAN BATTISI का सफ़र अभी भी जारी है और मित्रों, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलें ताकि आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको तुरंत मिल जाए। इसी के साथ अपने मित्र Kumar Rajesh को विदा दीजिए। नमस्कार, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।